वे तखरिए ये hello everyone में हूँ बीञा और टैंगिजन में आपका स्वागत है आज हम चोको दिलेट बनेंगे जो की बीञाओक चोकौर के बना सकते हो चोकोडिलेट बनने के लिए मैंने यहां पे 1 cup milk powder, 3 टेबल स्पून चॉकलेट, 2 टेबल स्पून cocoa powder, 1 टेबल स्पून घी, 2 टेबल स्पून शक्कर, मैंने यहां पे शक्कर को पीश के इसका powder बना के लिए हुआ है, दूद 1 फोर्थ कप, 2 टीएसपी cream, cream मैंने homemade इसमाल की है, तो चलिए हम चोको के लिए हम उसका mixer बनाएंगे, तो mixer बनाने के लिए मैंने पेन को गेस के उपा रखा है, गेस का फ्लेम मैंने बंधी रखा है, अभी हम गेस को अन नहीं करेंगे, अब इसमें हम milk powder डालेंगे, गोकोवा पाउडर, शक्कर, गी, थोड़ा सा गी, आदा चोटा चम्बा जित सबको अच्छी तरह से मिक्स कर दे, सबको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम गेस का फ्लेम ओन करेंगे, देखिए सबको मैंने अच्छी तरह से हिला दिया है, अब गेस हम ओन करेंगे, गेस का फ्लेम मैंने ओन किया है, और आप देख सकते मिक्सर है, वो पहले से काफ अब हम गैस बंद करेंगे और बचा हुआ गी हम डाल देंगे और गी डालने के बाद हम इसे हिला देंगे मैंने इसे हिला दिया है अब इसे हम मोल्ड में डालेंगे अगर आप चाहे तो टिंग को ग्रीस लगा के भी टिंग का इस्समाल कर सकते ही पर मैंने यहाँ पर टिंग के अंदर बटर पेपर इस्समाल किया है जिससे चोको डिलाइट हो आसानी से बाहर निकल आएगा अब इसमें हम मिक्सर को डालेंगे चमज के उपर लगा हुआ मिक्सर को हम दूसरे चमज की सहायता से ले लेंगे और अब इसे हम चमज की सहायता से एक समान स्पेड कर देंगे बिक्सर को मैंने चमज की सहायता से चारो और एक समान प्रेला दिया है तो अब इसे चोकलेट गनाश से गानिश करेंगे चोकलेट गनाश बनाने के लिए हम चोकलेट को माइक्रोवेव में 30 सेकंड के लिए गरम करेंगे देखे चॉकलेट वो मेल्ट हो गई है तो अब इसमें हम क्रीम को डालेंगे और इसमें अच्छे तरह से हीला दे देखे चॉकलेट गनाश है वो बनके तयार है मैंने इसे हलका सा ठीक रखा है अब इस चॉकलेट गनाश को हम मिक्सर के उपर स्पेड करेंगे जो के बच्चों को काफी पसंद आता है मैंने गनाश को चौकलेट के मिक्चर के उपर स्पेड कर दिया है अब इसे हम फ्रीजर में 10 मिनट के लिए रखेंगे ताकि ये सेट हो जाए चोको डिलेट को मैंने 10 मिनट बात फ्रीजर में से निकाल लिया है चोको डिलेट अच्छी तरह सेट हो गई है तो अब इसे हम निकालेंगे और इसे हम कट करेंगे मैंने इसे बटर पेपर से निकाल के हम प्लेट में लेंगे और आफ नाइस की सहायता से इसे हम स्क्वेर पिस में कट करेंगे चोकोड डिलाइट बनके तयार है तो इसे हम सवरिंग प्रेट में निकाल के सर करेंगे चोकोड डिलाइट बनके तयार है मैंने इसे सवरिंग प्रेट में निकाल के सर किया है बहुत ही जल्दी बनने वाली और टेस्टी रेसीपी है तो आप इस sweet को घर पे जरूर बनाईए और मुझे comment में feedback दिजिए कि आपको मेरी recipe कैसी लगे अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को like कीजे share कीजे और मेरे चैनल को subscribe कीजे ताकि आप मेरे और भी नए वीडियो देख सके दुबारा हम फिर मिलेंगे तब तेक लिए thank you, bye